Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपके लिए एक और यूजफुल video लेके आई हूँ। आज की video में मैं आपको बताऊंगी कि plate जैसे हम डालते हैं kurti में, तो किसको plate dalni chahiye और किसको plate नहीं डालनी चाहिए, plate डालने का क्या फ़ायदा होता है। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि plate का निशान कैसे लगाना है और क्यों लगाना है और किसको लगाना है किसको नहीं लगाना है। तो देखिए, ये kurti मैंने कटिंग कर ली है, ये मैंने निशान सारे कंप्लीट कर लिए है। ये चेस्ट का निशान है, ये आर्म होल का निशान है और ये कमर का निशान है, ये हिप का निशान है। इसमें मैं आपको कुछ भी कटिंग नहीं बताने वाली हूँ। कभी आप कमेंट करते हैं जैसे आपने कटिंग नहीं बताई, इसमें आपने नेक कटिंग नहीं बताया, तीरा नहीं बताया, तो ये कुछ आपको मैं नहीं बताने वाली हूँ। आज की video में सिर्फ और सिर्फ मैं आपको plate के बारे में बताने वाली हूँ कि plate हमें कैसे और क्यों डालनी चाहिए। तो देखिए, इस kurti की फिटिंग मुझे रखनी है चवालीस इंच। तो चवालीस इंच फिटिंग रखने के लिए हमें ग्यारह इंच पे निशान लगाना होता है। जैसे ग्यारह इंच पे सिलाई करेंगे तो चवालीस इंच चेस्ट हो जाएगी, लेकिन मैं इसमें आधा इंच एक्स्ट्रा निशान लगा लेती हूँ लूजिंग का, क्योंकि हम kurti में लूज सिलाई लगा लेते हैं तो उसमें हमें टाइट करने में दिक्कत नहीं होती। अगर हम टाइट सिलाई कर देते हैं तो फिर बाद में जैसे सिलाई खोलनी पड़ती है और फिर दोबारा से अटैच करनी पड़ती है, तो ये कपड़ा भी ख़राब हो जाता है सिलाई खोलने से बार बार में। तो इसलिए आपको लूज़ ही निशान लगाना है आधा इंच। अगर kurti आपकी लूज़ लगे तो आप इसको बाद में सिलाई लगा सकते हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पे आधा इंच एक्स्ट्रा निशान लगा रही हूँ साढ़े ग्यारह पे। यहाँ पे मुझे कमर रखनी है चालीस इंच, तो मैं चालीस इंच के हिसाब से यहाँ पे दस इंच पे निशान लगा लेती हूँ। और यहाँ पे हिप रखनी है चौबीस इंच, तो मैं यहाँ पे बारह इंच पे निशान लगा लेती हूँ। तो ये निशान मैंने लगा लिए हैं। ये कमर का निशान हो गया, ये हिप का और ये चेस्ट का। तो अब देखिए, हम इन निशानों को ऐसे मिलाएंगे। जैसे हम सिलाई करते हैं तो इन निशानों को ऐसे मिलाते हैं और इसके बाद में फिटिंग करते हैं। यहाँ से ऐसे क्रॉस कर देते हैं तो यहाँ से ज़्यादा क्रॉस हो जाता है। एक तो आपको सीधा करके प्रेस करने में भी दिक्कत आती है और कई बार यहाँ से लटका हुआ सा भी लगता है ये कपड़ा, तो इसलिए आपको इस तरह से ना रख के आपको इस kurti में plate डालनी है। जिसकी कमर पतली हो, चेस्ट और हिप ज़्यादा हो, उस kurti में आपको plate लगानी है। अगर इसकी चेस्ट होती इकतालीस इंच तो यहाँ पे सिलाई आती, हमें plate डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि यहाँ पे plate आती तो यहाँ से ज़्यादा क्रॉस नहीं होता।
तो इसलिए आपको इस कुर्ती में प्लेट नहीं डालनी होती। लेकिन मुझे इसकी चौवालीस इंच चेस्ट रखनी है तो मैं इसमें प्लेट डालूँगी। इस बात का आप ध्यान रखें कि जिसकी चेस्ट और हिप ज़्यादा हो, कमर कम हो, तो उसी कुर्ती में आपको प्लेट डालनी है। अगर आप कुर्ती में प्लेट नहीं डालेंगे तो आपकी सिलाई इस तरह से क्रॉस में आएगी और बाद में आपको प्रेस करने में भी दिक्कत होगी और पहनने के बाद यहाँ से थोड़ी बहुत लूजिंग भी आएगी। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको प्लेट कैसे डालनी है। तो देखिए ये इंची टेप है, इसको आप यहाँ पे जो कंधे की सिलाई होती है यहाँ पे यहाँ पे इंची टेप को लगाइए और यहाँ से आपको निप्पल तक नाप लेना है। जहाँ पे निप्पल का नाप आता है, जैसे साढ़े दस इंच पे नाप आता है निप्पल का, तो आधा इंच ऊपर से एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे और आधा इंच नीचे से। तो इसमें मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे आधा इंच ऊपर और आधा इंच नीचे, तो मैं साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाऊंगी। साढ़े दस इंच पे निप्पल का निशान आता है तो साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाना है। और यहाँ से बीच से आपको कितना रखना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे आपको नाप इस तरीके से लेना है दोनों निप्पल से, इसमें आता है साढ़े सात इंच, तो यहाँ से पौने चार इंच पे निशान लगाएंगे। पौने चार इंच पे जैसे डबल करते हैं तो इसका हो जाता है साढ़े सात इंच, तो यहाँ बीच से हम लगाएंगे पौने चार इंच पे निशान। यहाँ पे इस निशान को प्लस बना देना है इस तरह से। और अब आपको प्लेट की लंबाई देखनी है कि प्लेट की लंबाई आपको कितनी रखनी है। जैसे आपकी कुर्ती की हिप ज़्यादा है, जैसे पेट हैवी है, तो आपको छोटी प्लेट लगानी है। अगर हम लंबी प्लेट लगाएंगे तो पेट से कुर्ती टाइट हो जाएगी, लेकिन अब हम छोटी प्लेट लगाएंगे तो पेट से कुर्ती टाइट नहीं होगी, यहाँ से थोड़ी सी लूज ही रहेगी। तो इसलिए आपको छोटी प्लेट लगानी है अगर पेट बड़ा हो तो, जैसे साढ़े पाँच या छः इंच। मैं इसमें छः इंच की प्लेट लगा लेती हूँ। और यहाँ से भी हम पौने चार इंच पे निशान लगाएंगे। जितना हमने यहाँ से निशान लगाया उतना ही हम यहाँ से निशान लगाएंगे। इस निशान को हम सीधा कर लेंगे ऐसे। यहाँ पे भी आपको प्लस का निशान लगाना है और यहाँ पे भी, दोनों साइड ये निशान प्लस का हो गया है। तो इसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगी कि ये दोनों साइड हमने प्लस का निशान क्यों लगाया है। तो देखिए ये मैंने प्लेट का निशान लगा लिया है। अब मैं आपको इसकी फिटिंग दिखाती हूँ कि जैसे हमने ये वाली गोलाई की है क्रॉस में, तो अब हम यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे इस तरह से। यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा निशान क्यों लगाया हमने, क्योंकि यहाँ पे प्लेट में एक इंच सिलाई आ जाएगी।
तो यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगा लेते हैं। जैसे मैंने दस इंच पे निशान लगाया तो मैं यहाँ पे ग्यारह इंच पे निशान लगा लेती हूँ। और अब हम इस निशान को इस निशान से मिला लेंगे इस तरह से, और इस निशान को हिप के निशान से मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पे सिलाई बिल्कुल सीधी हो गई है। और ये जो हमें फिटिंग यहाँ से करनी है, ये हमारी फिटिंग प्लेट में हो जाएगी। तो यहाँ से आपको ये सिलाई लगाने में दिक्कत नहीं आएगी और ना ही आपको प्रेस करने में दिक्कत आएगी और ना ही आपकी कुर्ती में झोल आएगी। तो प्लेट लगाने का ये फ़ायदा हुआ। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको बैक प्लेट कैसे लगानी है। जैसे यहाँ पे निशान लगा लिया है, इसी निशान को हम नीचे वाले कपड़े में लेके जाएंगे। नीचे वाले कपड़े में आप चाहे तो किसी हिसाब से ले सकते हैं, जैसे यहाँ पे उंगली रख के नीचे की साइड निशान लगा सकते हैं इस तरह से, या फिर आप थोड़े सा कैंची की मदद से भी नीचे की साइड निशान ले सकते हैं। जैसे इस कोने से आपको थोड़ा सा इस तरह से दबाना है, ऐसे ऐसे, और फिर आप यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे टच हुआ मिलेगा आपको कपड़े पे, वहीं पे आपको निशान लगाना है। वहाँ पे भी आपको प्लस का निशान लगाना है इस तरीके से। तो आपको चारों हिस्सों में प्लेट का निशान इस तरीके से लगा लेना है। जैसे ये फ्रंट पार्ट हुआ और ये बैक पार्ट हुआ, तो यहाँ पे भी मैंने निशान लगा लिए हैं और यहाँ पे भी मैंने निशान लगा लिए हैं और यहाँ पे भी हम निशान लगा लेंगे। यहाँ पे भी आपको प्लस का निशान बना लेना है और इस निशान को हमें सीधा कर लेना है इस तरह से। तो देखिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि प्लेट आपको कैसे लगानी है। जैसे हमने ये निशान लगाया तो इस निशान से हम इंच टेप को ऐसे रखेंगे, आधा इंच इस साइड और आधा इंच इस साइड, यहाँ पे निशान लगाएंगे इस तरह से। दोनों साइड आधा आधा इंच का निशान लगाएंगे और इस निशान को हम इस तरह से मिला लेंगे, इस प्लस के निशान से ऐसे। दोनों साइड हमें इस तरीके से निशान लगाना है और यही सेम निशान आपको यहाँ पे भी लगाना है। जैसे आधा इंच यहाँ पे, आधा इंच यहाँ पे, और यहाँ से आपको क्रॉस में नहीं लेना है, बिल्कुल तिरछा लेना है सुई की तरह, ऐसे ऐसे आपको गोलाई में निशान लेना है। यहाँ पे कोई भी आपको कोना नहीं बनाना है और इसी सेम तरीके से आप सारी प्लेटों के निशान लगा लीजिए ऐसे।
और एक बात और, आपको बैक प्लेट थोड़ी सी लंबी लगानी है, इतनी सी एक इंच या डेढ़ इंच आप इस प्लेट को लंबी कर लीजिए और इसी सेम तरीके से आपको इस प्लेट को लगाना है यहाँ से। इस बैक प्लेट लंबी का क्या फ़ायदा है ये मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे यहाँ पे आपकी कमर होती है, यहाँ से इस तरह से कुर्ती हिलती रहती है, तो आप बैक प्लेट थोड़ी सी लंबी होनी चाहिए। तो इसलिए आपको डेढ़ इंच या एक इंच अपने हिप के हिसाब से प्लेट को लंबी करना है। तो बैक प्लेट आपको ज़रूर से लंबी ही करनी होगी। इस तरह से आप डेढ़ इंच बैक प्लेट लंबी कर लीजिए और सेम निशान इस तरह से लगा लीजिए। याद रहे आपको कि फ्रंट प्लेट छोटी और बैक प्लेट थोड़ी सी बड़ी लगानी है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि प्लेट आपको कैसे लगानी है। तो चलिए मैं आपको एक प्लेट लगा के दिखा देती हूँ। तो देखिए मैंने अलग धागे से इसमें ये प्लेट लगाई है, ये आपको दिखा देती हूँ कि आपको इस तरीके से प्लेट लगानी है। इतना लंबा धागा आपको छोड़ देना है, यहाँ पे इसको कटिंग नहीं करना है और ना ही आपको यहाँ पे सिलाई पक्की करने की ज़रूरत होगी। तो दोनों साइड आप इस तरीके से धागा छोड़ दीजिए, तो ये आपकी प्लेट हटेगी भी नहीं और बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो इस तरीके से आप अपनी kurti me plate डाल लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में।